हाय फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। वैसे आप लोग को पता है कि बारिश का मौसम आ गया है। ऐसे मौसम में हमें चटपटी चीज़ें खाने का बहुत मन करता है, इसलिए आप लोगों के लिए बिल्कुल स्पेशल रेसिपी लेकर आए हैं। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बेसन परवल की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें छोटे साइज़ के परवल ले लेना है। इसके बाद इसे अच्छी तरह से धुलकर साफ़ कर लेंगे। अब हमें परवल के ऊपरी छिलके को चाकू की सहायता से छील लेना है। अगर आपके पास छिलनी है तो उससे भी छील सकते हैं। पूरे परवल के छिलके को हमें हटा लेना है। चारों तरफ से हम छील लेंगे इसको। जितना अच्छा आप इसको छीलेंगे उतनी अच्छी आपकी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। अब परवल को हम दो भाग में कट कर लेंगे, बिल्कुल इसी तरह से। परवल के एक पार्ट को लेकर हमें बीच में इसकी पतली पतली कटिंग कर लेनी है। चार से पाँच भाग में कट करेंगे, बिल्कुल अलग नहीं करना है। यहाँ पर देख सकते हैं जिस तरह से हमने कटिंग की है सेम इसी तरह से आप भी कर लें। एक परवल और दिखा देते हैं आप लोगों को। इसी तरह से इसे भी हमें छीलना है। छील कर बीच से कट करके इसकी हमें पतली पतली कटिंग कर लेनी है। इसी तरह से हम सारे परवल को छील कर बीच से इसकी कटिंग कर लेंगे। इसके बाद बाकी के बचे हुए छिलके को हमें फेंकना नहीं है, किसी बाउल में हम इसे ट्रांसफ़र करके कुछ और बना लेते हैं। यहाँ पर सारे परवल को हम कट कर लिए हैं। अब एक बाउल में हमें एक साथ सारे परवल को ऐड कर देना है। इसके बाद इसमें हमें कुछ मसालों को ऐड करना है। एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा अधिक हम लाल मिर्च के पाउडर को ऐड करेंगे। दो छोटे चम्मच के बराबर हमें बेसन ऐड कर देना है। बेसन को हमने घर पर बनाया है, इसमें हमने पहले से थोड़ी सी हल्दी मिला दी है। तीन पिंच के बराबर अजवाइन को ऐड कर देना है। इसके बाद चम्मच या हाथों की सहायता से हमें इसे मिला लेना है, जिससे कि पूरे बेसन की कोटिंग सारे परवल पर हो जाए। अब ऊपर से हमें इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देना है। दोस्तों, हम नमक भूल गए थे, स्वाद के अनुसार हम नमक ऐड कर देंगे। ज़्यादा नमक नहीं ऐड करना है क्योंकि हम सब्जी में भी नमक ऐड करेंगे। इसके बाद दो से तीन चम्मच के बराबर पानी ऐड कर देना है, ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है। नमक ऐड करने से सब्जियां थोड़ा पानी रिलीज़ करती हैं। अब इसे हम साइड कर देते हैं। इसके बाद एक जार में हमें दो मीडियम साइज़ की स्लाइस में कटी हुई प्याज ले लेना है। चार हरी मिर्च को लेंगे, तीखा आप अपने अनुसार ले सकते हैं। इसके बाद इसको ग्राइंड कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कितना अच्छा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब इसे साइड करते हैं। फिर एक जार में हमें चार पांच दाने के बराबर काजू, डेढ़ इंच के बराबर गरी को ऐड करना है। दस से बारह दाने के बराबर लहसुन ले लेंगे। डेढ़ इंच के बराबर कटे हुए अदरक को ले लेना है। अब इसे भी पीस कर हमें इसे साइड कर देना है। इसके बाद एक बाउल लेते हैं, उसमें एक चम्मच के बराबर धनिया पाउडर ऐड करना है। एक चम्मच के बराबर ही हमें गरम मसाला ऐड करना है।
अब इसी स्टेप पर एक चम्मच से थोड़ा सा कम हम लाल मिर्च के पाउडर को ऐड करेंगे। तीखा आप अपने अनुसार घटा बढ़ा सकते हैं। आधे चम्मच के बराबर हमें जीरा पाउडर ऐड करना है। एक चौथाई चम्मच के बराबर हम हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। अब इन सारे मसालों में हमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। लगभग आधे कप के बराबर हम पानी ऐड कर लेंगे। इसके बाद मसालों को चम्मच की सहायता से हमें घोल लेना है। अगर हम किसी भी सब्ज़ी को बनाने से पहले मसालों को भिगो लेते हैं तो सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। इस तरह से मसाले खिल भी जाते हैं। एक चम्मच के बराबर हम देगी मिर्च के पाउडर को ऐड करेंगे। ये खाने में बिल्कुल भी तीखा नहीं होता है। आपके पास नहीं है तो ना ऐड करें। अब इसे ढककर साइड कर देंगे। इसके बाद स्टोव पर एक कढ़ाई रखते हैं। उसमें हमें डेढ़ बड़े चम्मच के बराबर ऑयल ऐड कर देना है। जब ऑयल से धुआँ उठने लगे तो तीन पिंच के बराबर हींग ऐड करना है। आधे चम्मच से थोड़ा सा कम हम साबुत जीरा ऐड कर देंगे। चटक जाने पर इसी स्टेप पर हमें प्याज को ऐड करना है। जो हमने प्याज का पेस्ट बनाया है उसे ऐड कर देंगे। प्याज को हमें सुनहरा होने तक भून लेना है। प्याज हल्की सुनहरी हो गई है। अब इसी स्टेप पर हमें भिगोए हुए सारे मसालों को ऐड कर देना है। एक साथ सारे मसालों को ऐड करके इसे भी थोड़े देर तक हमें भूनना है। लगभग एक से डेढ़ मिनट तक इसे मिलाते हुए लगातार हम भून लेंगे। इस स्टेप पर फ्लेम को हमें मीडियम टू लो रखना है। यहाँ पर देख सकते हैं मसाले भून चुके हैं। अब इसी स्टेप पर काजू और गरी का बनाया हुआ पेस्ट ऐड कर देंगे। अब मिलाते हुए इसे लगभग एक से डेढ़ मिनट तक भूनते रहेंगे। गरी और काजू के साथ हमने अदरक लहसुन को भी ऐड किया था, इसीलिए हमें थोड़ी देर तक इसे भूनते रहना है। अब फाइनली हमें नमक ऐड कर देना है। स्वाद के अनुसार हम नमक ऐड करेंगे। याद रखें, हमने परवल में भी थोड़ा सा नमक ऐड किया है, उसी के अनुसार आप नमक को ऐड करेंगे। मसालों को हमें भूनने में लगभग तीन से चार मिनट तक लग सकते हैं। अब फाइनली इसमें हमें पानी ऐड करना है। पानी को लगभग हम ढाई कप के बराबर ऐड करेंगे। इसे थोड़ी देर हम मिला लेते हैं ताकि मसालों के लम्स ना रहें। अब इस पर लिड लगाकर लगभग एक मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पर छोड़ देंगे। इसे साइड कर देते हैं। हमने जो परवल रखा है उसे हम रेडी करेंगे। अब स्टोव पर हमें एक कढ़ाई में ऑयल ऐड कर देना है। इसके बाद एक एक करके सारे परवल को हमें फ्राई कर लेना है। याद रखें, जब भी हम परवल को फ्राई करें, मीडियम या लो फ्लेम पर बिल्कुल ना फ्राई करें, क्योंकि परवल तेल सोखने लगते हैं, इसीलिए हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसी तरह से सारे परवल को हम फ्राई कर लेते हैं। इसे साइड कर देते हैं। चलते हैं कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई को अब ओपन करते हैं।
यहाँ पर देख सकते हैं ग्रेवी बिल्कुल उबलने लगी है, एक उबाल आ गया है। अब फ्राई किया हुआ सारा परवल हमें एक साथ ऐड कर देना है। एक बार ग्रेवी में इसे हम मिला लेते हैं। इसके बाद ढक्कन लगाकर लगभग तीन मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। तीन मिनट के बाद ओपन करके ऊपर से हमें कसूरी मेथी को ऐड करना है। अगर आपके पास है तो ऐड करें, ना है तो रहने दें। अब इसे एक बार हम मिला लेंगे। मिलाकर फिर से इस पर हमें लिड लगा देना है। लिड लगाकर 40 सेकंड के लिए छोड़ देंगे। 40 सेकंड के बाद फ्लेम को ऑफ करेंगे। यहाँ पर रेसिपी बनकर तैयार हो गई है। अब इसे आप सर्व करें।